Hello guys, welcome to my channel. और आज हम लोग बात करेंगे कि क्या इंडिया चाइना जैसा मैन्युफैक्चरिंग हब बन सकता है क्या, और क्या चाइना जो है वो चीप गुड्स इतने सस्ते सामान को कैसे प्रोड्यूस कर पाता है। तो ये दोनों हम लोग जानने वाले हैं। So you watch the full video, आप पूरा वीडियो देखें तो आपको पता चलेगा। तो चलिए बात करते हैं यदि हम लोग चाइना, सबसे पहले कि चाइना जो चीप गुड्स को कैसे प्रोड्यूस कर पाता है, इसका रीज़न क्या है। अगर हम लोग हिस्ट्री की बात करें तो दोनों नेशन एक साथ ही, फॉर एग्जांपल इंडिया जो था वो 1947 में इंडिपेंडेंस मिला और चाइना को इंडिपेंडेंस मिलता है 1949 में, और इसी के साथ दोनों कंट्री अपना जर्नी स्टार्ट करती हैं। बट इंडिया का जो जर्नी था वो डेमोक्रेटिक और सोशलिज्म जो कि रशियन सिस्टम था वो हम लोगों ने अडॉप्ट किया, और जो चाइना था उसने कम्युनिज्म अडॉप्ट किया। सो चाइना और इंडिया 1980 तक चाइन इंडिया जो था वो चाइना से हमेशा आगे रहा। डेवलपमेंट इंडिया में बहुत ज़्यादा हुआ 1980s तक, बट 1980s के बाद चाइना ने अपनी पॉलिसी में कुछ चेंजेस लाते हैं। उसने क्या काम किया कि अपने जो मार्केट है उसको धीरे धीरे ओपन करना स्टार्ट कर दिया। उस मार्केट को उसने धीरे धीरे स्टार्ट कर दिया, मतलब कि कंपनीज को तो प्रोटेक्ट करना है लेकिन अपने मार्केट को धीरे धीरे ओपन करो फॉरेन कंपनीज के लिए, तो जिससे कि अगर कोई कंपनी आती है आपके यहाँ अपनी फैक्ट्री डालने बाहर से, तो उनको अपना टेक्नोलॉजी लाना होगा। तो उन्होंने जब भी अपना पूरा जो सिस्टम था वो ओपन किया तो उससे पहले चाइना ने बहुत सारी तैयारियां की जो इंडिया में नहीं हुई थी, और वही कारण बन रहा है कि आज के डेट में China is the manufacturing hub of the world. दुनिया की 28% जो गुड्स मैन्युफैक्चर होते हैं वो चाइना में होते हैं। 28% manufacture goods of the world, सोचिए तो इतना ज़्यादा है। और आज की डेट में वहाँ की जीडीपी हमसे चार गुना ज़्यादा है, वहाँ का पर कैपिटा इनकम भी हमसे ज़्यादा है, सो सब कुछ ज़्यादा है। तो इंडिया को अगर चाइना को बीट करना है तो इंडिया को क्या करना होगा? अभी इससे पहले ये जानते हैं कि चाइना चीप गुड्स कैसे प्रोड्यूस कर रहा है। तो इस ये एक चाइना की नेशनल स्ट्रैटेजी है कि चाइना का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वहाँ पे लिखा गया है कि by the 2049 we are going to be the super power in the world. और सुपर पावर होने के लिए आपको बहुत बड़ा इकोनॉमिक पावर बनना पड़ेगा। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप दुनिया के जितने भी चीज़ें होती हैं वो आपके यहाँ बननी चाहिए, आप उसी से इकोनॉमी के ज़रिए आप हर जगह कंट्रोल कर पाओगे। सो ये एक china की नेशनल स्ट्रेटेजी है। सेकेंड थिंग वहाँ पे क्या है कि जो भी फैक्ट्री सेटअप हुई है, वो बहुत ही रॉ मटेरियल से बहुत लो कॉस्ट में आता है। क्यों? क्योंकि वो लोग बहुत सारा बल्क में प्रोड्यूस कर रहे हैं। मतलब कि हमारे जैसा नहीं कि दो चार प्रोड्यूस करना है, अगर हमारे यहाँ सौ दो सौ पीस प्रोड्यूस प्रोड्यूस हो रहा है तो उनके यहाँ अगर वो लाखों में प्रोड्यूस हो रहा है, प्रोडक्शन हो रहा है, और तो उनके लिए जो रॉ मटेरियल्स है वो बहुत सस्ते मिल जाते हैं। उनके यहाँ रिसोर्सेज भी ज़्यादा हैं, ऐसे तो बड़ी कंट्री है तो रिसोर्सेज भी ज़्यादा हैं, तो इसकी वजह से भी उनके यहाँ ये फ़ायदा होता है। चीप लेबर और स्किल्ड लेबर, वहाँ पे जो लेबर है वो क्योंकि China is the biggest populate populated country of the world, so largest populated country, तो इसकी वजह से वहाँ पे जो लेबर है वो बहुत चीप है, क्योंकि काम करने वाले तो मिल जाएँगे, लेकिन वो लोग स्किल्ड हैं। That is different कि इंडिया में कोई स्किल्ड नहीं होता। यहाँ पे कहीं ना कहीं एजुकेशन सिस्टम जो है वो बहुत ही फैक्ट मैटर कर जाता है, because क्योंकि china का जो एजुकेशन सिस्टम है वो कहीं ना कहीं स्किल ओरिएंटेड है, इंडस्ट्री ओरिएंटेड है, जो इंडस्ट्री की चीज़ों को सिखा रहा है। बट हमारे यहाँ जो वो घिसी पिटी बातें बुक की चल रही हैं वो कहीं ना कहीं कहीं काम नहीं आ रही हैं। सिर्फ आज की डेट में हम लोग मैनु सर्विस सेक्टर में बहुत आगे जा रहे हैं, but what about the manufacturing. अगर मैं सर्विस सेक्टर की बात करूँ तो china जो है हमसे ज़्यादा सर्विस में भी वो ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है, हमसे ज़्यादा ही एक्सपोर्ट कर रहा है। तो china से आगे वहाँ भी नहीं है हम लोग। हाँ, एक अच्छी पोजीशन है हमारे पास, लेकिन china अपनी सर्विसेज को एक्सपोर्ट नहीं करता है, क्योंकि उनका जो IT centre है पूरा, वो क्या हो रहा है कि उन्होंने अपना खुद इंफ्रास्ट्रक्चर बना दिया, उनका खुद का गूगल है, उनका खुद का व्हाट्सएप है, उनका सब कुछ है अपना। सो this is what उन्होंने अपने जो उनका रिसोर्सेज था उन्होंने अपने घर पे रखा और जिसकी वजह से उन्होंने अपने कंट्री को ही बढ़ाया। हमारे यहाँ पूरा ब्रेन ड्रेन हुआ, क्योंकि हमारी गवर्नमेंट में हमारे यहाँ जो पॉलिसीज़ होती थी वो ऐसी नहीं होती थी कि ये जो जिनका ब्रेन अच्छा है, जो लोग I T I I I T और आई I am से पढ़ रहे हैं, इनको यहीं पे रखा जाए, इनको यहीं पे उतनी सुविधाएँ दी जाएँ और जिससे वो लोग यहाँ पे कुछ करें। बट हमारे यहाँ ऐसा नहीं हुआ और हमारे यहाँ लोग यूएस में जाके उनकी कंपनियों में काम कर रहे हैं। सो नेक्स्ट is वहाँ का जो अगर कोई फैक्ट्री वहाँ पे आती है तो क्या होता है कि उनका एक पॉलिसी है कि पहले आपको हमारे यहाँ टेक्नोलॉजी लानी पड़ेगी, जो भी आपकी टेक्नोलॉजी होगी, आपकी आपका पूरा R and D research and development जो डिपार्टमेंट है वो सब यहाँ होना चाहिए, तो जिसकी वजह से हमारे जो लोग हैं वो सब सीख जाएँगे। अब कल china वाले सब सीख जाएँगे तो वो फैक्ट्री की जगह दूसरा कोई चाइनीज़ भी फैक्ट्री डाल लेगा और वो चीज़ को प्रोड्यूस करने लगेगा अच्छे से। वहाँ पर जो इन्वायरमेंटल कंप्लायंस होता है और हेल्थ एंड सेफ्टी, मतलब कि ये सब चीज़ों को बहुत ही लो रखा जाता है कि जैसे कि हमारे यहाँ बहुत सारे इन्वायरमेंटल कंप्लायंस होते हैं। जैसे कोई अभी फॉर एग्जांपल हम लोग देख रहे हैं कि मेट्रो बन रहा है, तो मेट्रो में कितने सारे इश्यूज आ रहे हैं कि ये फो ये national natural park national park आ रहा है। तो एक पर्टिकुलर नेशनल पार्क की वजह से एक पूरा इंडस्ट्री पूरा जो एक प्रोजेक्ट है वो स्टॉप हो गया है। इसकी वजह से क्या हो रहा है कि जो कंपनी उसको पैसा दी थी, वो कंपनी का जो पैसा भी डूब रहा है। अगली बार कोई कंपनी आपके ऊपर पैसा नहीं लगाएगी। So this kind of issues अगर हम लोग बात करें कि जैसे इंडिया में बुलेट ट्रेन का बात हो रहा था तो अभी ये इन्वायरमेंटल इश्यूज़ की वजह से रुक गया है। तो ये जो इश्यूज़ हैं छोटे छोटे इश्यूज़ इसकी वजह से इंडिया में कोई फैक्ट्री आना नहीं चाहते क्योंकि उसके बाद आपके ऊपर केस हो जाएगा और आप सालों तक उसमें घिसटते रहोगे। तो इंडिया का जो जुडिशल सिस्टम है, वो भी बहुत फास्ट नहीं है, इसकी वजह से भी इफ़ेक्ट हो रहा है यहाँ पे। और इन china में क्या होता है कि china में यार कोई goods बन रहा है जो एक्सपोर्ट करना है तो उसके जो प्राइसेस होंगे मतलब उस पर टैक्स लगना ही नहीं है। कोई भी goods एक्सपोर्ट करोगे तो उस पर टैक्स नहीं लगेगा। नेक्स्ट थिंग china वाले, क्योंकि वो लोग बल्क में प्रोड्यूस कर रहे हैं बहुत ज़्यादा तो वो लोग क्या काम करते हैं, दूसरे कंट्रीज़ में एकदम सस्ते में माल बेच देंगे, अपना जो goods है बहुत सस्ते में बेच देंगे, जितना खुद के कंट्री में नहीं बेच रहे हैं china वाले। क्यों? अब देखिए जियो ने कैसा किया था कि जियो ने जब भी स्टार्टिंग में आया तो उसने फ्री में सिम दे दी थी सबको और छः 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 महीने का डेटा भी दे दिया था। तो इससे क्या हुआ कि उसने एक मार्केट कैप्चर किया। मार्केट कैप्चर किया तो जो और कंपनियाँ थी, जो उसके कॉम्पिटिटर थे, वो सब निकल गए, उनको लॉस हो गया। तो जब वो सब निकल गए तो उसने अपना रेट बढ़ाया जियो ने और आज वो मोनोपोली कर रहा है। So this is what kind of the things done by the Chinese company. Chinese company ऐसा बहुत सालों से करती आई हुई हैं कि वो लोग बहुत सस्ते में पहले आपको देंगे, बाद में जब यहाँ की फैक्ट्री सब खत्म हो जाएँगी तो अपना दाम बढ़ा देंगे वो लोग। अभी जो इंडियन कंपनीज थी, मोबाइल कंपनीज क्यों ख़त्म हो गई? यही कारण रहा था कि china के ओप्पो, वीवो कितने सस्ते आ रहे थे और वही माइक्रोमैक्स, इंटेक्स, ये सभी कोई लिया नहीं और ये सब कंपनियों ने प्रोडक्शन बंद कर दिया, क्योंकि जब उनको प्रॉफिट नहीं होगा तो उनको ऑफकोर्स उनको बंद करना पड़ेगा प्लांट। ये एक रीजन था उनका। सो this is वो डंपिंग वो लोग करते हैं, goods का डंपिंग कर देते हैं। और इसके लिए डब्ल्यू टी ओ को भी कोई लॉज नहीं है कि बैन किया जा सकता है, कोई डंपिंग कर रहा है। हाँ, गैट का एक लॉ है जिसकी वजह से आप थोड़ा सा टैरिफ बढ़ा सकते हो, कोई डंपिंग कर रहा है, बट वो इतना यूजफुल नहीं रहा है। न्यू मर्केंटाइलिज्म, china का एक बहुत नेशनल पॉलिसी रहा है कि वो लोग अपने कंट्री में कोई चीज़ इंपोर्ट नहीं करेंगे। अगर आप उनके कंट्री में इंपोर्ट करोगे ना तो वो लोग बोलेंगे कि ये इशू है, अलग अलग टाइप के इश्यूज निकाल देते हैं। जैसे हमारे यहाँ से चावल उनके यहाँ जाता है तो बहुत सारे इश्यूज वो लोग निकाल देते हैं कि आपके चावल में ये नहीं है, ऐसा ख़राब है, इसमें कीड़े हैं, ये है, और लेकिन वही चीज़ अपनी चीज़ों को लोग आपके यहाँ डाल देंगे। सो वो किसी का इंपोर्ट नहीं करना चाहते, सिर्फ एक्सपोर्ट करना चाहते हैं। एक्सपोर्ट करके क्या करेंगे, दूसरे कंट्री के ऊपर अपना इकोनॉमिक बर्डन बना लेते हैं वो लोग, जिससे कंट्री को कल कुछ भी हो तो वो लोग उसको कंट्रोल कर सकें। जैसे कि आज की डेट में china ने इंडिया के आजू बाजू तो सबको मतलब कि कर्ज दे के रखा है, तो सब लोग फंसे हुए हैं उसके बी आर आई प्रोजेक्ट में।
नेक्स्ट is तो इंडिया क्या कर सकता है कि इंडिया इसको कॉम्बैट कर सके और इंडिया मैन्युफैक्चरिंग हब बन सकता है क्या? तो इंडिया को क्या करना होगा? क्योंकि अभी हम लोगों ने देखा था कि आत्मनिर्भर भारत भी स्टार्ट हुआ प्रोग्राम और वोकल फॉर लोकल तो इंडिया को क्या करना होगा? अगर इंडिया मैन्युफैक्चरिंग हब बनना चाहता है तो इंडिया का जो पहला काम करना होगा कि जो उनकी पॉलिसीज़ हैं हमारे गवर्नमेंट की, वो इंडस्ट्री ओरिएंटेड होनी चाहिए, इंडस्ट्री फ्रेंडली होनी चाहिए कि और जो पूरा सिस्टम है उस ज़्यादा ऐसा ना सिस्टम ना हो कि लोग ज़्यादा परेशान हो। जो भी इंडस्ट्री कोई यहाँ पे लगाने आता है तो उनको जल्दी से क्लियरेंस दिया जाए। ये चीज़ें हो सकती हैं गवर्नमेंट में। Then is जो हमारा लेबर है, जो पूरी पॉपुलेशन है, उनको स्किल किया जाए। Because skill is very important आज के डेट में सिर्फ़ एजुकेशन जो है, किताबों की पढ़ाई से कुछ नहीं होगा, क्योंकि आपको स्किल सीखना होगा। जिसको स्किल आएगा वही मार्केट कैप्चर कर सकता है। सो, हमें स्किल करना होगा अपने पॉपुलेशन को। नेक्स्ट थिंग तो उसके लिए हमें एजुकेशन सेक्टर को चेंज करना पड़ेगा। नेक्स्ट थिंग जो हमारा एजुकेशन में जैसे कि बड़े बड़े जो इंस्टीट्यूट्स हैं, उनके बीच में और जो इंडस्ट्री है, उनके बीच में एक कोलैबोरेशन करवाना होगा कि जो चीज़ इंडस्ट्री को चाहिए एजुकेशन सेक्टर में उसी पे रिसर्च हो। अब पता चला कि हमारे यहाँ रिसर्च किसी और पे हो रहा है एजुकेशन सेक्टर में और इंडस्ट्री कुछ और चाहिए तो दोनों में जब एक कोलैबोरेशन नहीं हो पाता तो इसी के कारण होता है कि इंडस्ट्री भी नहीं प्रोग्रेस कर पा रही है और एजुकेशन सिस्टम भी कहीं और ही दिशा में जा रहा है डायरेक्शन में। नेक्स्ट is हमारा जो लीगल सिस्टम है उसको स्ट्रेंथन करना होगा, उसको और मज़बूत करना होगा और और फास्ट करना होगा, जिससे कि कोई भी इश्यूज़ हैं तो जल्दी से जल्दी सॉल्व हो सके। क्योंकि जब कोई भी केस ज़्यादा घिस दूर तक घिसने लगता है कि मतलब चलते जा रहा है, चलते जा रहा है, ख़त्म ही नहीं हो रहा है तो जो कंपनीज़ हैं, जो बाहर की कंपनी कोई आई हुई है तो उसको लग, बाद में कोई दूसरी कंपनी नहीं आती है। फिर हमें जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट को बहुत सारा फंड देना होगा यहाँ के जो एंटरप्रेन्योर्स हैं और जो भी लोग जिन बिजनेसमैन हैं। अब ये फंड्स ऑलरेडी गवर्नमेंट के बहुत सारे प्रोग्राम्स चल रहे हैं, जैसे मुद्रा योजना और बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं। बट ये सब में क्या हो रहा है कि और एलोकेशन करने की ज़रूरत पड़ेगी गवर्नमेंट को अगर हम लोग china को बायकॉट करने की बात कर रहे हैं। और लॉजिस्टिक्स हैं, वो भी हमें इम्प्रूव करना होगा, क्योंकि अगर हम लोग china की बात करें तो वहाँ का जो लॉजिस्टिक है मतलब ट्रांसपोर्ट सिस्टम और चीज़ें, वो बहुत ही हाई फाई हैं, जो इंडिया में तो है ही नहीं। तो इंडिया को करना होगा ये सब चीज़ें। अगर हम लोग अपने आप को मैन्युफैक्चरिंग हब बनाना चाहते हैं तो।